हमने 3rd chapter में आजका तम्रीड कर लिया है, तो आज मैं आपको थोड़ा सा chapter 2 के उसमें जो आती है algebraic identities, उसको थोड़ा आपको revise करा रहा हूँ, ठीक है, इसमें 1st identity है हमारी a plus b का square is equal to a square plus 2ab plus b square, यानि अगर two numbers है, मारे पास two variables है, कोई भी दो variables का sum है, उसका हमने square करना है, तो square में हमारा होगा पहली रकम का square और दूसरी रकम का square plus 2 multiply 1st रकम और दूसरी रकम, ठीक है, और दूसरी identity है, a minus b का square is equal to a square, minus 2ab plus b square, ये है हमारी identity number 2, और identity number 3 है, हमें product लेना है, दो numbers का, एक है sum of numbers a and b, एक है difference of numbers a and b, यानि के formula है 30, तीसा formula है, a plus b into a minus b, is equal to हता है a square minus b square, और चुथा formula हमेरा तीन number है, a plus b plus c का whole square, ये हमेरा है a square plus b square plus c square, plus 2ab, plus 2bc, plus 2ca, और फिर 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 रूमुल है, x plus a into x plus b is equal to x का square plus a plus b का sum into x plus a और b का product, तो ये पाँच formula मैंने अभी कराए है आपको, फिर स्केर फिर का whole square is equal to a square plus 2ab plus b square, और a minus b का square है a square minus 2ab plus b square, थर्ड फिर मुला है, a plus b into a minus b, दोनों का product होता है a square minus b square, तो एक फिर मुला है तीन हक्मों का, A प्लस B प्लस C मरबस तीन वेरियवलान प्लस में उनका हमने स्केर करना है तो स्केर में आएगा पहली रखम का स्केर दूसरी रखम का स्केर और तीसरी रखम का स्केर फिर 2 लिखेंगे पहली दूसरी फिर 2 लिखेंगे दूसरी तीसरी फिर टू लिखेंगे तीसरी और पहली, फिर फार्मूला है, X प्लस A इंटू X प्लस B, इसका प्रड़क्ट हम लेंगे तो क्या होगा, X का स्केर, A प्लस B करके उसके साथ इस, प्लस A और B का प्रड़क्ट, तो ये पाथ फार्मूले आपने लिखने हैं, और उनको याद करन हैं, और उसके जो सम्स हैं, आपने फेले भी किया हैं, फिर से दोबारा भी मैं आपको करवाऊंगा, ये एक्सरसाइज 2.5 हते हैं, ये सारे जो फार्मूले हैं, जे 2.5 एक्सरसाइज में,